नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन bansal, वास्तु कंसल्टेंट। आज मैं आपको Compound wall के बारे में जानकारी देना चाहूँगा कि वास्तुशास्त्र के अनुसार आपके घर की Compound wall कैसी होनी चाहिए। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं या आप अपने घर को रेनोवेट करने जा रहे हैं या आपका अपना घर बन रहा है और आज आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं या आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं, तो मेरी वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिए। मेरी जो सीरीज चल रही है Plot चयन से लेकर plotshudhi तक, plotshudhi से लेकर गृह निर्माण तक और गृह निर्माण से लेकर गृहप्रवेश तक, इस सीरीज़ में मैंने आपके लिए बहुत सारी वीडियो बनाई है और आने वाले समय में मेरी और भी बहुत सारी वीडियो आ रही है। आज का विषय है Compound wall. आपका अपना Plot South-West Facing यानी नैऋत्य कोने का है। आपके Plot के एक कॉर्नर में वेस्ट आता है और दूसरे कॉर्नर में साउथ आता है और आपका जो फ्रंट बनता है वो South-West Facing कहलाता है। तो वास्तुशास्त्र के अनुसार आपको अपने यहाँ Compound wall कैसे बनानी चाहिए। एज पर वास्तु तो South-West Facing Plot को अच्छा नहीं माना जाता। जहाँ नॉर्थ ईस्ट फेसिंग Plot है तो वहाँ South-West Facing भी Plot मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि उस गली के अंदर सिर्फ नॉर्थ ईस्ट के ही घर बनेंगे। नॉर्थ ईस्ट के घर बनेंगे तो साउथ वेस्ट के घर भी जरूर बनेंगे। आप नहीं बनाएंगे तो दूसरा व्यक्ति बनाएगा, दूसरा नहीं तो तीसरा बनाएगा, कोई ना कोई व्यक्ति तो उसको बनाकर रहेगा। लेकिन आप South-West Facing घर बना रहे हैं, उसमें आपको Compound wall कैसे बनानी चाहिए, आज मैं इसके बारे में बताना चाहूँगा। आपका Plot South-West Facing है, आपके Plot का साइज़ बहुत बड़ा है और आप अपनी पूरी बिल्डिंग बीच में बना रहे हैं, सेंटर में बना रहे हैं और चारों तरफ से ओपन रख रहे हैं। तो ऐसे में आपको अपनी Compound wall कैसे बनानी है। जो आपकी फ्रंट की Compound wall है यानी जो आपकी फ्रंट की दीवार है, वो दीवार थिक होनी चाहिए, मोटी होनी चाहिए और हाइट में ज़्यादा होनी चाहिए। थिक कितनी? 9 इंच की तो मिनिमम होती है। आपका South-West Facing है तो मैं आपको कहना चाहूँगा आपके Plot का साइज़ भी बड़ा है तो अपनी दीवार को 13 इंच की या 18 इंच की ज़रूर बनाएं। दीवार आपकी कंप्लीट स्मूथ होनी चाहिए। दीवार अंदर या बाहर की ओर मोटी पतली डिज़ाइन के चक्कर में नहीं बनानी है।
होता क्या है कि हर आदमी के अपने सपने होते हैं और हर आदमी यही चाहता है कि मेरा घर बहुत सुंदर बने। सुंदर के चक्कर में यदि आपको परेशानी हो रही है तो वो सुंदरता किसी काम की नहीं है। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप अपने घर को सुंदर बनाना चाहते हो तो सुंदर तो बनाएं, लेकिन वास्तु का ध्यान रखकर बनाएं। जो आपकी दीवार है 9 इंच की बजाय आप इसको 13 इंच की बनाएं, क्योंकि South-West Facing Plot है और South-West Facing Plot होता है तो उसको वास्तुशास्त्र में अच्छा नहीं माना जाता। आपने इस दीवार को मोटाई में ज़्यादा बनाना है। जो आपकी अपनी बैक साइड की दीवार है उसमें नॉर्थ से नॉर्थ ईस्ट होते हुए ईस्ट तक ये दीवार आपकी साउथ वेस्ट की दीवार से नीची होनी चाहिए और पतली होनी चाहिए। जो आपकी नॉर्थ वेस्ट की दीवार है और साउथ ईस्ट की दीवार है, ये दोनों दीवारें आपकी मोटाई में एक लेवल की होनी चाहिए और ऊंचाई में भी एक लेवल की ही होनी चाहिए। चलिए अब मैं आपको एक बात और आगे बताना चाहूँगा। आपके Plot का साइज़ छोटा है और आप अपने Plot में 3 साइड ओपन रख के बिल्डिंग बनाने जा रहे हैं, तो आपको बिल्डिंग कहाँ बनानी चाहिए? आपको बिल्डिंग साउथ ईस्ट की दीवार पर यहाँ पर बनानी चाहिए। आपके यहाँ नॉर्म्स है, आपके यहाँ गवर्नमेंट के नॉर्म्स है, आपने फ्रंट में भी ओपन एरिया रखना है और बैक साइड में भी ओपन एरिया रखना है। तो ऐसे में आपको अपने यहाँ पर नॉर्थ वेस्ट में ओपन एरिया रखकर साउथ ईस्ट में बिल्डिंग बनानी चाहिए। जब आपकी बिल्डिंग साउथ ईस्ट में बनेगी तो जो आपकी अपनी Compound wall है उसमें भी आपने ध्यान रखना है, साउथ वेस्ट की दीवार मोटाई में भी यानी थिक भी होनी चाहिए और हाइट में ज़्यादा भी होनी चाहिए, और नॉर्थ ईस्ट की दीवार आपकी, अ, थिन होनी चाहिए, पतली होनी चाहिए और हाइट में कम होनी चाहिए। किससे? साउथ वेस्ट की दीवार से भी, नॉर्थ वेस्ट की दीवार से भी और साउथ ईस्ट की दीवार से भी। नॉर्थ वेस्ट की दीवार आपकी नॉर्थ ईस्ट की दीवार के बराबर भी हो सकती है और हल्की सी ऊंची भी हो सकती है। ऐसे ही जो आपकी अपनी साउथ ईस्ट की दीवार है, ये दीवार जो साउथ कॉर्नर बनता है, ये दीवार आपकी कंप्लीट साउथ वेस्ट की दीवार के बराबर हो सकती है, करनी चाहिए। और जो आपका अपना ईस्ट कॉर्नर बनता है, ये कॉर्नर आपका नॉर्थ ईस्ट वॉल के बराबर होना चाहिए। जो आपका नॉर्थ वेस्ट वॉल है, ये वॉल आपकी नॉर्थ ईस्ट वॉल के बराबर आनी चाहिए। इस बात का आप ध्यान रखेंगे तो मेरा अपना ये मानना है कि आपकी जो South-West Facing Plot है इसके अंदर बिल्डिंग अच्छी बन जाएगी। चलिए इसी के साथ मैं आपको एक पॉइंट और बताना चाहूँगा। आपके Plot का साइज छोटा है और आप लेफ्ट टू राइट अपनी बिल्डिंग बना रहे हैं। फ्रंट में भी ओपन एरिया रखते हैं और बैक साइड में भी ओपन एरिया रखते हैं। तो ऐसे में जो आपका फ्रंट का एरिया है, साउथ वेस्ट वॉल थिक और हाइट में ज़्यादा होनी चाहिए और साउथ कॉर्नर और वेस्ट कॉर्नर भी आपकी साउथ वेस्ट की वॉल के बराबर होने चाहिए, मोटाई में भी और ऊंचाई में भी। जो आपके अपनी बैक साइड का एरिया है उसमें north east wall plus north corner plus east corner, ये दीवार भी और ये दीवार भी और नॉर्थ ईस्ट दीवार भी, ये तीनों दीवारें एक लेवल की होनी चाहिए, पतली होनी चाहिए और हाइट में आपकी फ्रंट की वॉल से नीची होनी चाहिए। ऐसा करने से मेरा अपना ये मानना है कि आपके Plot का वास्तु सही हो जाएगा। किस उसमें? Compound wall में, बाउंड्री वॉल में, चार दीवारी में। आपका अपना घर बना हुआ है और आपके यहाँ हेल्थ से रिलेटेड समस्याएं हैं, परिवार में आपस में नहीं बनती, या गलत आदतें बच्चों के अंदर आई हुई है या बड़ों के अंदर आई हुई है, गलत आदतें किसी भी प्रकार की हो सकती है और आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं, तो आप अपने घर की Compound wall को ज़रूर चेक करें। आपकी जो Compound wall है उसमें बैक साइड की जो वॉल है वो ऊंची मिलेगी और मोटाई में ज़्यादा मिलेगी, और आपकी अपनी जो फ्रंट की दीवार है वो थिकनेस में पतली मिलेगी और ऊंचाई में कम मिलेगी। कई बार होता क्या है कि जो आपकी अपनी फ्रंट की दीवार है, इसकी दीवार की हाइट कम करके इसके ऊपर रेलिंग लगा देते हैं, तो ऐसे में ये दीवार नीची हो जाती है और बैक साइड की दीवार आपकी ऊंची हो जाती है। यदि आपके यहाँ ऐसा है तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप अपनी फ्रंट की दीवार को ऊंचा जरूर करें। ये भी हो सकता है आपकी फ्रंट की दीवार और बैक साइड की दीवार एक लेवल की हो या फ्रंट की दीवार ऊंची हो, लेकिन जो साउथ कॉर्नर है और वेस्ट कॉर्नर है, इन दोनों में से कोई ना कोई दीवार नीची है तो भी वास्तु दोष बन जाता है, या दोनों ही दीवारें नीची है तो भी वास्तु दोष बन जाता है। आप इन दीवारों को सही करेंगे तो भी आपकी समस्याओं का हल हो जाएगा। आपकी अपनी फ्रंट की दीवार है, इस दीवार को बिल्कुल स्मूथ बनाएं, प्लेन बनाएं। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको सही लगती है और आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं तो आप अपने घर की Compound wall का वास्तु सही कर सकते हैं। सबसे पहले आप अपने फ्रंट की दीवार को देखें, फ्रंट की दीवार, लेफ्ट राइट की दोनों की दीवारें देखें। थ्री साइड ओपन है तो नॉर्थ वेस्ट की दीवार भी देखें, फोर्थ साइड ओपन है तो साउथ ईस्ट की दीवार भी देखें, और फ्रंट या बैक है तो आप बैक साइड की दीवारों को भी चेक करें। यहाँ से यानी नीचे ग्राउंड फ्लोर से चेक होती है तो ठीक है, नहीं तो छत के ऊपर जाकर देखेंगे तो भी उससे क्लियर हो जाएगा कि कहाँ पर क्या वास्तु दोष बना हुआ है। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो आप अपने घर के Compound wall को ज़रूर चेक करें, क्योंकि मैं हमेशा ही आप लोगों को वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपने अनुभव की जानकारी देता रहता हूं। और मेरे को वास्तु विजिट करते हुए 24 साल हो गए हैं और मेरा जो 24 सालों का अनुभव है वो मैं आप लोगों के साथ साझा कर रहा हूँ। क्योंकि आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो इतनी छोटी-छोटी बातों पर आदमी ध्यान नहीं देता। अपने घर को अंदर से तो एज पर वास्तु बना लिया, लेकिन Compound wall में वास्तु दोष बन जाता है। ये मेरा अपना प्रैक्टिकल अनुभव है, जो बात मैं आपको कह रहा हूँ। आप अपने घर को देखिए, पड़ोसी के घर को देखिए, आगे पीछे वालों के घर को देखिएगा, तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि Compound wall में किस प्रकार से वास्तु दोष बनता है।
आप अपनी किसी भी साइट के बारे में हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। और आप हमें साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो आप हमें साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। हमारे पिताजी द्वारा लिखित प्रथम पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो, जिसमें उन्होंने वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपना अनुभव लिखा। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो आप हमारी यह पुस्तक मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक आपकी बिल्डिंग को वास्तु दोष मुक्त बनाने में सहायक जरूर होगी। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पर जल्दी से शेयर भी करें। आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। आप सभी अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।